तो ISL Season 8 का मैच नंबर 9 हो चुका है खत्म, जो कि हो रहा था भाई दी कोलकाता डर्बी इस ईस्ट बंगाल वर्सेस एटीके मोहन बागान। और इस मैच में भाई एटीके मोहन बागान ने एक शानदार जीत हासिल कर लिया है, एक और डर्बी विन तीन शून्य से एटीके मोहन बागान को यहाँ पर जीत मिला है। एक विदेशी खिलाड़ी का गोल आया है और दो इंडियन खिलाड़ी का गोल आया है इस मैच पे। बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस डाल दिया है पूरा टीम ने एटीके मोहन बागान के। दूसरी तरफ अगर एससी ईस्ट बंगाल की बात किया जाए तो एससी ईस्ट बंगाल ने बहुत ही अच्छा एफर्ट इस मैच पे डाला है। कहीं ना कहीं उनका टीम कॉम्पिटिशन के चलते यहाँ पर रिजल्ट उनके पास उनके तरफ नहीं गया है। तो जैसे कि मैंने आपको प्रीव्यू वीडियो में बताया था कि एससी ईस्ट बंगाल का कुछ इंडिविजुअल बहुत ही अच्छा हमें दिखा है, लेकिन इनका अगर टीम की मैं बात करूँ, टीम कॉम्बिनेशन की अगर बात करूँ, टीम केमिस्ट्री की अगर बात करूँ तो उतना खास नज़र नहीं आया है। और उसके ही चलते भाई यहाँ पर एससी ईस्ट बंगाल का परफॉर्मेंस हमें आज नहीं दिखा है और उसका ही फायदा यहाँ पर लिया है एटीके मोहन बागान, क्योंकि ATK Mohun Bagan as a team बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस करता है। सभी खिलाड़ी के बीच एक अलग सा ही कॉम्बिनेशन है, अलग सा ही केमिस्ट्री है और उसका फ़ायदा उनको मिल चुका है। चलिए इस मैच के हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। इस मैच के स्टोरी में आपको बताऊंगा, स्टैट देखेंगे, इसके अलावा कौन सा खिलाड़ी ने अच्छा खेला है, कौन सा खिलाड़ी ने खराब खेला है, सब कुछ बताऊंगा। तो आपको अगर जानना है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना। तो सबसे पहले अगर प्लेइंग इलेवन को देखा जाए दोनों टीमों का इस मैच के लिए, तो भाई एससी ईस्ट बंगाल ने चार बदलाव किया था, आपको नजर आ रहा है। अर्नब भट्टाचार्य आज गोल के पर, उसके बाद जॉयना लॉरेन को, फ्रांजो, तोमिस्लाव, राजू गायकवाड़ यहाँ पर शामिल हुआ था, विकास जायरो, उसके बाद हमटे, डैन सिल्डॉन को भाई यहाँ पर शामिल किया गया था प्लेइंग इलेवन में। उसके बाद मोहम्मद रफीक, एंटोनियो पेरोसोविक और नाउरेम सिंह मौजूद था। दूसरी तरफ अगर मैं एटीके मोहन बागान को देखूँ तो भाई यहाँ पर कुछ भी चेंज नहीं था। पिछले मैच पे जैसा इनका प्लेइंग इलेवन था उस तरीके का ही प्लेइंग इलेवन इस मैच पे भी नजर आया है। भाई क्यों चेंज करें, एक विनिंग कॉम्बिनेशन है तो उसको चेंज करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और मैंने आपको वही प्लेइंग इलेवन बताया था, तो हमारा जो प्लेइंग इलेवन था इस मैच के लिए एटीके मोहन बागान को हंड्रेड परसेंट करेक्ट निकला है। और भाई जो पहला हाफ गया है एटीके मोहन बागान के तरफ ही गया है। आप लोग देख सकते हो कि एटीके मोहन बागान पहले हाफ में ही तीन गोल लगा दिया था। मैच शुरू होते ही थोड़ा बहुत डोमिनेंस हमें देखने को मिल रहा था, ईस्ट बंगाल की तरफ से अटैक करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि तभी भाई अनसेटल टीम नजर आ रहा था एटीके मोहन बागान, खास करके डिफेंस लाइन पर, तो थोड़ा बहुत चांस यहाँ पर दिखने को मिल रहा था एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से। लेकिन मैच शुरू होते ही भाई बारह मिनट में एक शानदार भाई क्रॉस डाला था प्रीतम कोटल ने और उसको एक ज़बरदस्त फिनिश दिया है रॉय कृष्णा। पहली बारह मिनट पर एक गोल आ गया था एटीके मोहन बागान के पास। उसके बाद भाई दो मिनट के बाद ही एक और गोल आ गया चौदह मिनट पर मनवीर सिंह, और इसको असिस्ट किया था भाई जॉनी काउ को। जॉनी काउ ने भाई पास दिया था मनवीर को और मनवीर ने बहुत ही अच्छा बॉल को फिनिश किया है। लास्ट डर्बी में जिस तरीके से उन्होंने गोल लगाया था उसी तरीके का ही एक फिनिश हमें देखने को मिला है। और मनवीर सिंह भाई इस जगह से बहुत ही शानदार फिनिश करता है और आज भी हमें वो मुजाहरा देखने को मिला है। और उसके बाद भाई अठारह मिनट पे एटीके मोहन बागान की तरफ से एक पेनल्टी अपील आया था, लेकिन उसको भाई नाकार कर दिया रेफरी ने। एटीके मोहन बागान का खिलाड़ी लिस्टन कोलासो और ईस्ट बंगाल के खिलाड़ी भाई जॉयना लोरेन को दोनों के बीच भाई धक्का मुक्की हुआ था ईस्ट बंगाल के बॉक्स के अंदर, जिसके चलते एटीके मोहन बागान यहाँ पर पेनल्टी की मांग कर रहा था, लेकिन उसको भाई नाकार कर दिया। लेकिन तुरंत बाद ही भाई लिस्टन कोलासो ने उसका बदला लिया। तेईस मिनट पर लिस्टन कोलासो ने एक ज़बरदस्त भाई फिनिश किया। यहाँ पर इनका काम जो था भाई बहुत ही अच्छा लगा है और एक खिलाड़ी भाई और भी बहुत आगे जाएगा। अरिंदम भट्टाचार्य जो गोलकीपर ईस्ट बंगाल को भाई शायद इंजर्ड हो गया था, बॉल को बाहर आकर कलेक्ट करने की कोशिश किया था, लेकिन बॉल को कलेक्ट नहीं कर पाया और लिस्टन कोलासो के लिए यहाँ पर मौका बन गया और उन्होंने भाई खुला गोल पर बॉल घुसा दिया और यहाँ पर तीन जीरो से बढ़त ले लिया था एटीके मोहन बागान। उसके बाद दोनों के बीच भाई गहमा गहमी चला, दोनों ही अच्छा परफॉर्मेंस किया था, खास करके एटीके मोहन बागान ज़्यादा हावी होकर बोल रहा था। कभी कभी भाई ईस्ट बंगाल भी अटैक में आने की कोशिश किया था। एक काम बहुत अच्छा किया था ईस्ट बंगाल, हुगो को आज रोक के रखा था पहले हाफ में ही। हुगो को भाई आज हम उतना ज़्यादा नहीं दिखे हैं, उतना ज़्यादा हमें नहीं दिखाई दिया है क्योंकि उनको मार्क किया गया था, लेकिन बाकी सभी खिलाड़ी भाई एकदम अच्छा परफॉर्म कर रहा था। रॉय कृष्णा, लिस्टन कोलासो, प्रीतम कोटल भाई फ्लांग से क्रॉस डाल रहा है, मनवीर सिंह गोल कर रहा है। तो जो भाई दो फ्लांग शिफ्ट हुआ है एटीके मोहन बागान का पहले हाफ में, और बहुत ही काबिल तारीफ चीज़ है। ठीक है, मोहन बागान पूरी तरीके से यहाँ पर डोमिनेंस करने की कोशिश किया था। चार शून्य हो जाता भाई इकतीस मिनट पर एक बहुत ही अच्छा शानदार चांस मिस कर दिया था रॉय कृष्णा ने। उन्होंने चेस्ट डाउन किया था बॉल को और उसके बाद भाई उस बॉल को फिनिश नहीं कर पाया। वहाँ पर अगर हेड दे देता तो कहीं नहीं एक अच्छा फिनिश हो सकता था। उसके बाद जॉनी काउ के लिए, जॉनी काउको के लिए भी भाई एक अच्छा मौका बन दिया, बन गया था। प्रीतम कोटल ने बॉक्स के अंदर एक क्रॉस डाला था और यहाँ पर भाई फिनिश करना चाहिए था, थोड़ा बाहर चला गया बॉल पोस्ट से और गोल नहीं हुआ, लेकिन जॉनी काउको के पास भाई एक अच्छा चांस था यहाँ पर स्कोर शीट में आने के लिए। उसके बाद अरिंदम भट्टाचार्य को भाई यहाँ पर 33 मिनट पर सब्सटीट्यूट किया गया क्योंकि वो भाई इंजर्ड था, उनके नी में इंजर्ड आ गया था, जिसके चलते गोलकीपर को यहाँ पर सब्सटीट्यूट करना पड़ा और उनके जगह शुभम सेन अंदर आया था। उसके बाद एक और भाई चेंजेस हमें देखने को मिला है यहाँ पर, हम के जगह अमरजीत सिंह कैम को अंदर लिया गया था उसी मिनट पर। तो दो बहुत ही बड़ा अहम चेंज यहाँ पर हमें देखने को मिला है और अमरजीत आते ही भाई थोड़ा बहुत हमें इफेक्ट देखने को मिला है, जिस तरीके से थ्रेड बन के आ रहा था एटीके मोहन बागान अटैकिंग लाइन पर, वहाँ पर भाई उतना ज़्यादा हमें नहीं देखने को मिला है। और उसके बाद भाई हुगो बोमो भी अपना रंग पकड़ते हुए दिखाई दिया था पहले हाफ अंत होते होते। तो नेक्स्ट हाफ में भाई अब क्या करेगा वो मैं आपको नेक्स्ट हाफ में ही अब बताने जा रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके के भाई यहाँ पर अपना पहला हाफ था। पहले हाफ में एटीके मोहन बागान ने तीन शून्य से बढ़त बना लिया था, एक भी गोल नहीं दाग पाया था ईस्ट बंगाल। ईस्ट बंगाल को शायद दो चांस ऐसा मिला था जहां से वो गोल कर सकता था, लेकिन भाई उन्होंने नहीं किया, चांस को भुना नहीं पाया है क्योंकि एटीके मोहन बागान का डिफेंस लाइन बहुत ही अच्छा था।
दीपक तंगड़ी अच्छा किया था भाई, आज आज सेंटर बैक खेल रहा था और उन्होंने अच्छा परफॉर्म करके दिखाया है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं सेकंड हाफ का। तो सेकंड हाफ की अगर बात किया जाए तो सेकंड हाफ में एससी ईस्ट बंगाल थोड़ा डिफेंसिवली हमें अच्छा दिखा है उनके गोलकीपर के चलते। जो शुभम भाई अंदर आया था अरिंदम के जगह भाई, उन्होंने एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस डाला है। एक चेंज हमें देखने को मिला था भाई पहले हाफ शुरू होते ही, वो था भाई टॉमिस लब के जगह अमीर, लेकिन उन्होंने भाई आकर उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं फैला। हालांकि डिफेंसिवली बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत सारा गोल यहाँ पर भाई कॉन्सिड कर लेता है ईस्ट बंगाल अगर उनका गोलकीपर नहीं रहता है तो। और इसके बाद 55 मिनट पर यानी कि 55 मिनट पर राजू गायकवाड़ इंजरी के चलते भाई बाहर चला गया, तो उनकी जगह आदिल खान को शामिल किया गया था और आदिल खान आते ही भाई बहुत सारा सेव लगाया था। एकदम डेस्परेट डिफेंडिंग उनके तरफ से हमें देखने को मिल रहा था। कुछ ऐसा चांस था भाई जहां पर गोल होने ही जा रहा था और उन्होंने आकर उसको रोका है। दो दफ़ा उन्होंने रॉय कृष्णा को रोका है और मैं आपको बता रहा हूं कि जो गोल के पता भाई उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है, एकदम सटीक टाइम पर आकर बॉल को कलेक्ट कर रहा था। अच्छा कलेक्शन उनका हमें देखने को मिला है, जिसके चलते भाई बहुत सारा गोल यहाँ पर बच गया है ईस्ट बंगाल का। दूसरी तरफ बहुत सारे चांस यहाँ पर मिस किया है एटीके मोहन बागान। और उसके बाद 67 मिनट पर भाई हुगो को बाहर किया गया था, क्योंकि हुगो आज थोड़ा बहुत भाई डल रहा है, डल नहीं भाई उन्होंने एक असिस्ट भी किया था जो लिस्टन कोलासो ने गोल लगाया था भाई, वहाँ पर थ्रू पास हमें देखने को मिला था, बहुत ही अच्छा वो पास था वहाँ पर हुगो से। हुगो का योगदान था, लेकिन हुगो का आज मार्क करके रखा था यहाँ पर ईस्ट बंगाल, जिसके चलते उनका परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा नहीं दिखा है और उनके जगह भाई डेविड विलियम्स अंदर आया था। जे और वीरो का जोड़ी फाइनली हमें इस मैच पे देखने को मिल गया। मैं बात कर रहा हूँ डेविड विलियम्स और रॉय कृष्णा का। इन्होंने भी भाई कुछ देर तक अच्छा कॉम्बिनेशन प्ले दिखाया है। इन दोनों का जो अंडरस्टैंडिंग है भाई आपको ऑलरेडी पता है, यहाँ पर कोई संदेह नहीं है कि दोनों एक वर्ल्ड क्लास खिलाड़ी है। और उसके बाद लिस्टन की जगह पर भी दास को अंदर लिया गया था, लेकिन फिर भी भाई यहाँ पर कुछ चांस मिस करते हुए हमें नजर आया एटीके मोहन बागान, और जिसके चलते और स्कोर हमें नजर नहीं आया था। दीपक तंगड़ी को भी भाई बाहर किया गया था, उनकी जगह आशुतोष मेहता आया था 87 मिनट पर, लेकिन 90 मिनट हो गया था। उसके बाद चार मिनट एक्स्ट्रा टाइम में भी, तीन मिनट एक्स्ट्रा टाइम में भी एटीके मोहन बागान ने गोल नहीं दाग पाया। हालांकि सेकेंड हाफ में भी बहुत ही अच्छी तरीके से हमें डोमिनेट करते हुए दिखाई दिया एटीके मोहन बागान, गोल नहीं आया, बहुत सारे चांस उन्होंने मिस किया है। उन सभी को भाई अब होमवर्क करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से उनको यूटिलाइज करके और भी ज़्यादा से ज़्यादा गोल लगाना पड़ेगा। चांस आप बना रहे हो लेकिन फिनिश नहीं आ रहे। और काउ को भाई आज बहुत ही अच्छा खेला है, उनको Hero ऑफ द मैच भी चूज किया गया है। और इसके बाद चलिए हम स्टैट्स देख लेते हैं। तो भाई आप लोग देख सकते हो कि बॉल पोजीशन ज़्यादातर यहाँ पर ईस्ट बंगाल के तरफ ही था, लेकिन गोल स्कोर किया यहाँ पर एटीके मोहन बागान ने। उसके बाद पासिंग एक्यूरेसी एटीके मोहन बागान का अच्छा था, 84 परसेंट, दूसरी तरफ 81 परसेंट था ईस्ट बंगाल का। उसके बाद सक्सेसफुल परसेंट भी ज़्यादा था यहाँ पर ईस्ट बंगाल का, लेकिन हमें नज़र नहीं आया है उतना एटीके मोहन बागान में। एटीके मोहन बागान ने हालांकि स्कोर किया है, उन्होंने ज़्यादातर शॉट लिया है, उनका शॉट ऑन टारगेट यहाँ पर भाई पाँच था, शॉट ऑफ टारगेट छः था, लेकिन ईस्ट बंगाल का भाई शॉट ऑन टारगेट एक भी नहीं था। शॉट ऑफ टारगेट इनका तीन था। इसके अलावा भाई यहाँ पर हमें चौदह क्रॉसेस देखने को मिला था, जो कि बहुत ही इफेक्टिव साबित हुआ एटीके मोहन बागान के लिए। ईस्ट बंगाल ने भी भाई तेरह क्रॉस डाला था, लेकिन उतना ज़्यादा यहाँ पर इफेक्टिव नहीं था। तो ओवरऑल अगर स्टैट्स को देखा जाए तो कुछ हिस्से में भाई एटीके मोहन बागान बेहतर था, कुछ हिस्से में ईस्ट बंगाल बेहतर था, लेकिन सबसे ज़्यादा बेहतर था भाई स्कोर एटीके मोहन बागान का, जिसके चलते उनको जीत मिला है। और परफॉर्मेंस भी भाई उनका ज़्यादा था, उनका दबदबा पूरे मैच पे बना रहा और उनको ही जीत मिला है। तीन पॉइंट उनको मिला है और अभी फिलहाल भाई वो टॉप पर चला गया है। इसके बाद नेक्स्ट भाई मुंबई सिटी एफसी के साथ हैदराबाद एफसी का मैच हो रहा है, उसका भी रिव्यू मैं आपको देने की कोशिश करूंगा, लेकिन कल सुबह आपको शायद मिल जाएगा। और कुछ खिलाड़ी की मैं बात करूं तो ईस्ट बंगाल की तरफ से भाई एक ही खिलाड़ी मुझे सबसे अच्छा लगा है, शुभम, जो कि उनका गोलकीपर था, उन्होंने बहुत ही अच्छा एफर्ट डाला है। और मिडफील्ड में भाई उतना ज़्यादा दमखम हमें नज़र नहीं आया है। डिफेंसिवली कुछ खिलाड़ी ने अच्छा किया है आज ईस्ट बंगाल का सेकेंड हाफ में, लेकिन उतना ज़्यादा अच्छा नहीं था फर्स्ट हाफ में। सेकेंड हाफ में कुछ ना कुछ भाई हमें नज़र आया है ईस्ट बंगाल के डिफेंडर में, तो वो भाई एक काबिल तारीफ चीज़ है। दूसरी तरफ एटीके मोहन बागान की अगर बात करूँ तो भाई पूरा टीम एफर्ट, पूरा टीम एफर्ट हुगो नहीं था, फिर भी हुगो था लेकिन उनको मार्क करके रखा था, उतना ज़्यादा इफेक्टिव साबित नहीं था, लेकिन फिर भी भाई यहाँ पर एटीके मोहन बागान ने बाकी खिलाड़ियों के साथ अपना काम को फिनिश किया, ईस्ट बंगाल का काम तमाम किया। एक और डर्बी विन आ चुका है एटीके मोहन बागान के पास। तो ये रहा भाई इस मैच का स्टोरी, इस मैच का स्टैट्स। आप लोग भी क्या राय रखते हो इस मैच के ऊपर कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।